हे एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back again my channel Shukrallah for everything. तो आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, सॉफ्ट, एकदम फ्लफ़ी सी इडली, जो बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीके से बनाई जाती है। तो बिना टाइम को वेस्ट करे फटाफट हम इडली की प्रोसेस देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें मेजरमेंट के हिसाब से लेना है ताकि आप लोग भी बहुत आसानी से इसे घर पर बना सके। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देख लेंगे, मेजर के लिए कांटा रख दिया है मैंने, उसके ऊपर एक बड़ा सा बर्तन लेंगे और इसे टेयर करके इसके ऊपर राइस ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगी टोटल राइस मैंने कितने किलो लिए हैं, क्योंकि मैं पूरे फैमिली के लिए बना रही हूँ और मुझे भरपूर बनाना था, इसलिए मैंने यहाँ पर ये देखिए सवा दो किलो दो सौ चौदह ग्राम मैंने यहाँ पर राइस लिए हैं, मतलब सवा दो किलो के करीब ये राइस है। और राइस हमेशा आपको इस तरीके से मोटे वाले लेने हैं। उसके बाद दूसरा बर्तन रख दिया है, इसे भी मैंने ज़ीरो पर लेकर आई हूँ और यहाँ पर उड़द की दाल को भी नाप कर लेंगे। तो यहाँ पर ये देखिए उड़द की दाल मैंने करीब आधा किलो ली है, हाँ 503 ग्राम, मतलब आधा किलो है ये। तो सवा दो के लिए आधा किलो दाल सफिशेंट है और यही मेजरमेंट से आपको कम ज़्यादा भी आप कर सकते हैं। अगर आप कम डाल रहे हैं तो उस हिसाब से आप कम कर दीजिएगा। तो बस अभी हमें क्या करना है, एक ग्लास राइस जो है ना इसके अंदर से निकाल लेने हैं और इस राइस को जो है ना हमें कुक करना है। तो ये सभी राइस को हम लोग ने अच्छे से चुन लिया है। उसके बाद मैंने एक ग्लास यहाँ पर माप से एक डिब्बे में ले लिए हैं और ये एक डिब्बा भर के जो है ना राइस कुक हो जाएंगे। तो हमें करना क्या है वो मैं आपको आगे बताऊंगी, आप बने रहिएगा वीडियो पे। तो ये देखिए एक राइस मैंने लिए थे ना एक ग्लास, तो इसे भी अच्छे से मैंने वॉश करना है एक दो पानी से, देन उसके बाद इसे कुक होने के लिए रख देना है। तो ये देखिए मैंने दो पानी से इसे अच्छे से वॉश किए हैं, इस तरह से रगड़ कर अच्छे से धो लेना है ताकि इसके अंदर की जो स्टार्च, जो भी गंद कचरा होता है ना वो पूरा निकल जाए। तो ये देखिए ये मैंने यहाँ पर राशन के जो होते हैं ना राइस वो लिए हैं, क्योंकि इससे इडली जो है ना बहुत ही ज़्यादा यम बनती है। अगर आप रेगुलर राइस लेंगे ना इतनी ज़्यादा वो फूलेंगी नहीं। तो उस हिसाब से मैंने नमक ऐड कर दिया है और अब इसे मैं चढ़ा चढ़ा दूँगी गैस के ऊपर। तो इसके लगभग तीन सीटी के बाद ये राइस अच्छे से कुक हो जाएंगे, इसकी कोई बात नहीं। ये हो गई प्रोसेस डन। देन उसके बाद ये बचे हुए जो राइस थे ना वो एक बड़े से बर्तन में लेंगे और उसी के ऊपर जो है ना हम दाल भी ऐड करेंगे, उड़द की दाल जो हमने नाप करके ली थी ना वो वाली। तो बस अभी हमें करना क्या है, इन सभी दाल और चावल को अच्छे से वॉश करना है, मतलब अच्छे से रगड़ कर दो, दो से तीन पानी से धो लेना है। चाहे तो आप और भी ज़्यादा टाइम इसे धो सकते हैं, जब तक इसमें का सारा कचरा निकलने जाए, यानी स्टार्च जो वाइट वाइट पानी आता है ना इसके ऊपर वो पूरा निकल जाना चाहिए, तभी आपकी जो है ना इडली एकदम प्योर वाइट बनकर रेडी होंगी और खाने में भी और दिखने में बहुत ज़्यादा अच्छी लगेंगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर करीबन इसे तीन से चार पानी से अच्छे से वॉश किया था रगड़ कर। देन उसके बाद हमें करना क्या है, इसके ऊपर लगभग अपना हाथ जो है ना, हाथ की तीन जो स्टेप होती है ना उंगली की, वो तीन स्टेप डूबनी चाहिए, इतना पानी हमें रखना है।
तो ये देखिए मैंने तीन पानी से इसे अच्छे से वॉश किया है और अब मैं जो है ना इसके ऊपर पानी अप्लाई करके इसे रख दूँगी ढककर और हमें लगभग इसे छः से सात घंटा इसी तरह से सोक्ड होने के लिए रखना है। तो मैंने इसे सुबह बारह बजे हाँ बारह बजे के करीब मैंने इसे अच्छे से रख दिया था ढककर वॉश करके और शाम में मैंने रात में साढ़े सात के बाद इसे मैंने पीस लिया था। तो सात से आठ घंटे तक मैंने इसे भीगने के लिए रखा था ना तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे से फूले फूले से हो जाते हैं दाल भी और हमारे चावल भी। और ये पीसने के बाद और ज़्यादा फूलते हैं तो वो भी मैं प्रोसेस आपको बता रही हूँ, आप बने रहिएगा। अगर थोड़ी भी आपको हेल्पफुल लग रही है ना वीडियो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। और ये देखिए, ये मैंने रात में इसे ओपन कर दिया। तो आप देख सकते हैं इसका जो है ना टेक्सचर आप देख लीजिएगा, दाल और हमारे राइस कितने अच्छे से फूले हैं। तो बस इसी तरीके से हमें लेना है करके। और अब क्या करना है हमें इसका जो ऊपर का पूरा पानी है ना वो पूरा पानी निकाल कर लेना है और बस हमें दाल और राइस ही बचा कर रखने हैं। तो ये देखिए पूरा पानी मैंने इसके ऊपर का निकाल ली हूँ, अच्छे से स्ट्रेन करके ले लेना है। तो बस अब हमें करना क्या है, इसे पीसना है। तो पीसने के लिए कुछ इस तरीके से हमें मिक्सी का जार में जो है ना तीन से चार बड़े चम्मच ये पहले दाल और राइस का ऐड करेंगे। देन उसके बाद हमने जो कुक किए थे ना राइस सुबह, तो वो राइस अभी अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। तो बस वही राइस हमें करना क्या है, एक से डेढ़ चम्मच हर एक मिक्सी के जार में हम ऐड करते जाएंगे। मतलब एक टर्न हो जाएगा ना पीस कर तो दूसरे टर्न में भी सेम इसी प्रोसेस से हम ये पूरा राइस का डिब्बा जो है ना पीस लेंगे। अभी मैंने सवा दो किलो लिए थे राइस, तो उस हिसाब से ये एक पूरा डिब्बा हम राइस का इसके अंदर ऐड करेंगे और पीस कर रेडी कर लेंगे। अगर आप इससे कम बना रहे हैं तो राइस को भी आप कम कुक कर लीजिएगा और वो ऐड कर दीजिएगा। अगर आप बस एक ग्लास राइस की इडली बनाना चाहते हैं तो आधी कटोरी उड़द की दाल लेनी है और आधी कटोरी कुक किए हुए राइस लेने हैं, तो बस आपका काम हो जाएगा। तो इस तरीके से फ्लफ़ी सा आपको बैटर बनाकर रेडी करना है और एक बड़े से बर्तन में इसे ट्रांसफ़र करते जाना है। तो ये पूरा बैटर मेरा अच्छे से पीस कर रेडी हो चुका है। तो मैंने यहाँ पर दो टाइप में कर दिए हैं, मतलब दो बर्तनों में निकाल ली हूँ। स्वाद के अनुसार नमक भी इसी स्टेज पे ऐड करेंगे ताकि ये रात भर जो है ना नमक अच्छे से इसमें घुल जाए और सुबह तक ये आटा बहुत ज़्यादा फूलता है। अभी आप देख लीजिएगा ये आधे आधे बर्तन दिख रहे हैं ना आपको, तो ये आधे बर्तन जो है ना सुबह तक बिल्कुल ऐसे भर जाएंगे, ऊपर तक इसका आटा गिरने लगेगा, इतना ज़्यादा ये आटा फूलता है। ना हमने इसमें सोडा डाला, ना कोई बेकिंग पाउडर डाली, ना कोई कुछ चीज़ डाली। आप देख सकते हैं कितना नेचुरल तरीके से हमने इसे अभी तक की प्रोसेस डन की है। बस इसमें हमने नमक ऐड किया है, वो भी अच्छे से मिक्स हो जाए बस इसलिए। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम और इसे ढककर पूरी रात के लिए ओवर नाइट इसे रख देंगे साइड में। और याद रहे कि इसके नीचे हमें कुछ ना कुछ रख देना है, वरना ये आटा इतना फूलता है कि गिरने के चांस होते हैं। तो ये देखिए अगले दिन सुबह।
तो एक आटा मेरा अभी तक फूला नहीं था, उसे और दो तीन घंटे लग जाएंगे फूलने के लिए। लेकिन ये देखिए, ये दूसरा वाला जो बर्तन था ना, माशाल्लाह अच्छे तरीके से फूला हुआ था। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा ऊपर तक आटा इसका आया हुआ है और यहाँ पर गिरा भी है इसका थोड़ा सा बैटर, इसलिए मैंने इसके नीचे जो है ना बड़ी परत रखी हुई थी ताकि अगर ये रात में फूले ना तो नीचे ना गिरे बल्कि इस बर्तन के अंदर गिर जाए। तो ये देखिए इतना अच्छे से ये फूला होता है ना, तो इसकी इडली भी इतनी ही अच्छी सॉफ्ट और फ्लफ़ी सी हो जाती है रेडी, और खाने में बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, जैसे मुंह में डालने के साथ ही जो है ना घुल जाती है। तो बिल्कुल साउथ इंडियन की जो होती है ना रेसिपी इडली की, वो इसी तरीके से होती है। तो बहुत ही ज़्यादा उन लोग मतलब अच्छी बनाते हैं ना, तो मैंने थोड़ा सर्च किया और उस तरीके से बनाने की कोशिश की। तो ये देखिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है और हमेशा जब से मैंने ये तरीका सीखा है ना तो इसी तरीके से मैं बनाती रहती हूँ हमेशा। तो बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। तो आप लोगों को भी अगर थोड़ी भी वीडियो पसंद आ रही है ना तो आप लोग ज़रूर एक दफ़ा ट्राई करना। अगर आपको यकीन नहीं आ रहा है तो थोड़ा सा बना कर देख लीजिएगा, मतलब एक ग्लास राइस में जो है ना आधी कटोरी दाल ऐड कर दीजिए और बना कर देख लीजिए। अगर आपको रिज़ल्ट अच्छा लगा तो दोबारा आप इसे ट्राई कर सकते हैं। तो बस इडली का बर्तन लेंगे और उसके अंदर पानी ऐड करेंगे और साथ ही थोड़ी सी imli ऐड करनी है ताकि हमारा बर्तन जो है ना नीचे से जल ना जाए। यानी जो ऐसा उबलने के पानी उबलने के बाद जो ब्लैकेट्स आ जाते हैं ना बर्तन के अंदर, वो स्टीम होने के बाद तो वो ब्लैकेट्स नहीं आते हैं, बस इसीलिए हमें imli ऐड करनी है इसके अंदर। और बस हमें करना क्या है, अब इडली के जो प्लेट्स होते हैं ना तो उसे ग्रीसिंग करनी है ताकि हमारा इडली का बैटर जो है ना अच्छे से इसके अंदर सेट हो जाए और जब इडली अच्छे से कुक हो जाएंगी ना तो निकालने के टाइम पे दिक्कत नहीं होती है। तो बस इस तरीके से ग्रीसिंग कर लेंगे, ऑयल से चाहे घी से कर लो या फिर बटर से भी आप कर सकते हैं। तो बस इसके ऊपर अब इडली का हम जो है बैटर ऐड करेंगे और इसे स्टीम होने के लिए रख देंगे। और स्टीम करने के लिए हमें तकरीबन पंद्रह मिनट रखना ज़रूरी है, इससे ज़्यादा नहीं रखना है और इससे कम भी बिल्कुल नहीं रखना है। आपको टाइम बिल्कुल अच्छे से सेट करना है और पंद्रह मिनट के बाद आपकी इडली जो है ना परफेक्ट टेक्सचर में अच्छे से कुक हो जाती है, मतलब कच्ची भी नहीं रहती है और ओवर कुक भी नहीं होती है, परफेक्ट टेक्सचर में आपकी इडली कुक होती है। तो इसी तरीके से आपको इडली के सभी बर्तन जो है ना भर कर लेने हैं। और याद है कि जब भी हम इडली का बैटर इस बर्तन में ऐड कर रहे हैं ना तो थोड़ा सा इसके ऊपर जगह बचा कर रखनी है, ना कि एकदम ऊपर तक इसे फिल करना है। इससे होता क्या है, अगर ऊपर तक फिल करेंगे ना तो ये आटा फूला हुआ होता है पहली बात तो, और दूसरी बात जब ये स्टीम होता है ना तो और ज़्यादा फूलता है। तो वो जो फूलने की प्रोसेस के लिए उसको थोड़ी सी जगह हमें रखनी चाहिए। ये देखिए इतनी जगह जो है ना बचा कर रखनी, ये फूल कर जो है ना पूरा कवर हो जाता है। तो बस इसीलिए हमें जो है ना बैटर थोड़ा थोड़ा सा इसके अंदर कम ऐड करना है ताकि इडली हमारी अच्छे से फ्लफ़ी सी फूल कर रेडी हो जाए।
और कंफर्टेबल इसके अंदर अच्छे से कुक हो जाए। अगर आप इसके अंदर ओवर भर देंगे ना, एकदम ज़्यादा फिलअप कर देंगे तो वो एक दूसरे में मिल जाएंगी और आपका इडली का शेप ही कुछ अलग हो जाएगा, मतलब चेंज हो जाएगा। तो बस इसी तरीके से आपको करना है, स्टेप बाय स्टेप अगर आप करेंगे ना तो आपकी इडली I hope perfect बनकर रेडी हो जाएंगी। तो बस इस छोटी छोटी बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे ना तो आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएंगी और परफेक्ट आपकी इडली बनकर रेडी हो जाएंगी। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर चढ़ा दी है गैस के ऊपर, इडली भी हो रही है और दूसरी तरफ मैंने सांभर लगा दिया था। तो मैं आज आपसे जो है ना चने की चटनी भी शेयर करने वाली हूँ। तो ये देखिए इडली हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर रेडी हो चुकी है। अभी मैं आपको एक निकाल कर भी बताती हूँ। ये बहुत ज़्यादा गर्म है, एकदम गरम गरम भी आपको नहीं निकालना है वरना आपकी इडली टूट जाएंगी। तो इसे थोड़ा सा हल्का ठंडा होने दीजिएगा, then उसके बाद आप इसे निकाल सकते हैं। तो ये देखिए स्पून के ज़रिए आपको या फिर नाइफ़ के ज़रिए निकाल सकते हैं। बिल्कुल हल्के हाथों से निकालना है, जल्दबाजी नहीं करनी। एक पाँच पाँच मिनट नहीं तो दो मिनट तक भी आप रुक सकते हैं ना, तो दो मिनट आप रुकना है और उसके बाद जो है ना इडली को निकालना है। ये देखिए यहाँ पर मैंने थोड़ी जल्दबाजी की तो पहली वाली थोड़ी सी बिखर गई, लेकिन ये दूसरी वाली परफेक्ट अच्छे से निकल गई थी। तो ये हमारी इडली की प्रोसेस थी पूरी की पूरी मैंने आपसे शेयर की, स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको बताई हूँ, बिल्कुल भी कुछ छुपाया नहीं है, बिल्कुल भी आपसे कोई चीज़ स्किप नहीं की है, पूरी स्टेप बाय स्टेप आपसे मैंने शेयर की हूँ। तो I hope आपको पसंद आई होंगी। अगर थोड़ी भी वीडियो पसंद आ रही है तो आपने ज़रूर इसे ट्राई करना है। और मैं इतनी दफ़ा आपको इसलिए कह रही हूँ कि इडली आप अगर इस तरीके से बनाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगेंगी आपको, मुझे पूरा यकीन है। आप देखिएगा एक दफ़ा बनाकर आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आएंगी। तो ये हो गई इडली की हमारी प्रोसेस डन। अब हम बनाएंगे चटनी। तो इसके साथ हम जो है ना चने की चटनी बनाने वाले हैं, जो bhuna chana होता है ना, जो हम खांसी आने के टाइम पे खाते हैं ना, वो वाला चना। तो ये देखिए एक कटोरा भर के मैंने चना लिया है। इसके ऊपर का जो ब्राउन छिलका होता है ना वो निकाल कर लेना है, then उसे इस तरीके से ले लेना है। और साथ ही कुछ मसाले लेने हैं बेसिक से, जैसे कि dhaniya, curry patta और gila nariyal, hari mirch, imli और एक गड्ढा lehsan का। तो lehsan मैंने यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा लिया है क्योंकि मैं चटनी ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ। अगर आप थोड़ी बना रहे हैं तो तीन से चार कहली lehsan के ले लेने हैं बस। और hari mirch भी आप अपने तीखा जितना खाना पसंद करते हो उतना आप ले सकते हैं। और imli आपको बिल्कुल थोड़ी सी ऐड करनी है, बस इसमें खट्टा मीठा पूरा फ्लेवर आता है ना, बस इसलिए। और स्वाद के अनुसार नमक लेना है। तो बस ये सभी चीज़ों को जो है ना एक एक करके हम मिक्सी के जार में ऐड करेंगे।
और बस इसे हम ग्राइंड करके लेंगे। और इस चटनी को आप दो तरीके से बना सकते हैं। एक तो आप बस इसे ग्राइंड करेंगे, थोड़ा सा पानी ऐड करके ग्राइंड करेंगे ना तो ये बिल्कुल चटनी आप खा सकते हैं, रेडी हो जाएंगी। और अगर आप इसे तड़का लगाना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, मैं वो भी तरीका आपको बता रही हूँ। तो ये देखिए सभी चीज़ें जो है ना हमने ऐड कर दी हैं। अब बस इसे हम ग्राइंड करके लेंगे। और इसके बाद हम तड़का लगाने के लिए एक कढ़ाई में तीन टेबलस्पून ऑयल ऐड करेंगे और साथ ही थोड़ा सा राई ऐड करेंगे। ज़ीरा ऐड नहीं करना है, बस आपको राई ऐड करनी है। साथ ही आपको curry patta लेना है। तो curry patta थोड़ा ज़्यादा ऐड करेंगे तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है एक्चुअली चटनी में। और साथ ही आपको साबुत लाल मिर्च सूखी वाली होती है ना, वो वाली मिर्च ऐड करनी है और अच्छे से इसे मिक्स करना है। गैस की फ्लेम को बिल्कुल ऑफ़ ही कर देना है, बिल्कुल लो नहीं करना है, ऑफ़ ही करना है। और बस इसे हल्का सा नीम गर्म होने देना है, मतलब ज़्यादा एकदम गर्म होता है ना तभी आपको चटनी नहीं ऐड करनी है, हल्का सा इसे ठंडा करना है, बस हल्का सा, और फिर चटनी इसके अंदर ऐड करनी है। आप देख सकते हैं ये कितना गर्म है। तो बस इसी तरीके से आपको तड़का लगाना है अगर आप चाहते हैं तो, वरना आप तड़का स्किप भी कर सकते हैं। इसी तरीके से भी चटनी खाई जाती है और वो बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और टिकने के लिए भी आप इसे एक दिन तक स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं। वरना क्या होता है, ये तड़का लगाने के बाद जो है ना थोड़ी सी मतलब ज़्यादा टाइम तक टिकती नहीं है। आप इसे सुबह बनाएंगे ना तो दोपहर या फिर शाम तक इसे पूरी फिनिश करनी है, वरना ये ये जो है ना ख़राब हो जाती है। तो बस इसीलिए आप जो है ना इसे सुबह तड़का लगाएंगे ना, फिर उसके बाद फ्रिज में रख सकते हैं, then उसके बाद शाम में फिर आप इसे रीयूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए पानी भी आप इसमें जितना चाहे ऐड कर सकते हैं, आपको जितनी थिकनेस पसंद है, आपको बिल्कुल गाढ़ी पसंद नहीं है तो आप इसे लूज़ भी कर सकते हैं। दोनों तरीके से आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, बना सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। तो मैंने इतनी थिकनेस इसकी रखी हुई है, आप देख सकते हैं। तो इसी टेक्सचर में ये बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बनती है, यम लगती है, बिल्कुल मार्केट में मिलती है ना सेम वैसी ही चटनी लगती है, बहुत ज़्यादा टेस्टी। और सेम प्रोसेस में आप जो है ना पीनट्स की चटनी भी बना सकते हैं, फली के बीज की, जो हम मूंगफली की चटनी जिसे कहते हैं, तो वो भी सेम प्रोसेस में बनानी है, बस आपको चने की जगह मूंगफली लेनी है। तो ये देखिए सांभर भी मेरा रेडी हो चुका था। सांभर जो है ना ज़्यादा बच्चे पसंद नहीं करते हैं, बस चटनी के साथ इडली को एंजॉय करते हैं। तो ये थी मेरी आज के सिंपल सी इडली की पूरी रेसिपी जो मैंने आपसे शेयर की। अगर थोड़ी भी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स में और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Stay safe, bye.